नमस्कार दोस्तों, मैं पंडित Alpesh Joshi आपको अपने यूट्यूब चैनल पे वेलकम करता हूं। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत अच्छा टॉपिक लेके आया हूं। सबसे पहले आपसे हाथ जोड़ के कृपया करके निवेदन करना चाहूँगा, कृपया करके मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे फ्यूचर में आने वाली latest video palmistry and astrology videos आपको मिल सके और आप पे नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा कि पंडित Alpesh Joshi की वीडियो आ चुकी है, आप उसे वॉच कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक करते हैं और इस वीडियो को शेयर भी करते हैं, प्लीज़ प्लीज़। तो आज का हमारा टॉपिक होगा सिर्फ पांच ऐसे चिन्ह या रेखाएं भी होंगी उनके साथ, अगर वो पांच signs आपके हाथ में हैं मौजूद तो आप बन सकते हैं करोड़पति भी या उससे ऊपर भी लखपति, आप ये समझ लें। बट मैं आपको एक चीज़ बोलूँ दोस्तों कि मैं इस वीडियो में बताने का टॉपिक मेरा ये है कि वो पांच चिन्ह शुभ चिन्ह होना चाहिए, अशुभ चिन्ह की बात नहीं करूँगा, शुभ चिन्ह है होंगे तो ये प्रेडिक्शन लगता है व्यक्ति का कि हाँ बन सकता है व्यक्ति अपने जीवन में बहुत करोड़पति के योग भी है, बहुत ऊंच से ऊंचाइयां भी प्राप्त कर सकता है, बट वो व्यक्ति का ओवरऑल हैंड आपको देखना है। हमेशा ये बात कहूँगा और कहता रहूँगा।
तो जैसा कि मैंने आपको बोला वो पांच चिन्ह जो आपको सही में बना सकते हैं करोड़पति या उससे भी लखपति।
चलिए इस वीडियो को शुरू करते
बट देखिए दोस्तों, आपको ओवरऑल हैंड देखना है कि व्यक्ति का हाथ किस प्रकार का है, कैसा रंग है उस हाथ का, पर्वत कैसे हैं, रेखाएं कैसी है, भाग्य रेखा कैसी है। ओवरऑल हैंड चेक करें तब जाके पूरा प्रेडिक्शन हंड्रेड परसेंट आप उसको बताइए। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहली चीज़ देखो दोस्तों, मैं जो आपको साइन बता रहा हूँ ये रियलिटी में है, मैंने प्रैक्टिकली भी इसका ज्ञान लिया है और प्रैक्टिकली लोगों के हाथ देखे हैं, असलियत में पाया है मैंने उनके हाथ में चिन्ह और इसकी स्टडी भी किया बहुत। तो देखिए दोस्तों, ये भाग्य रेखा अगर आपके हाथ में है, इतनी भी है, इतनी सी भी, हाँ इतनी भी, अब आप आ, किसी से भी सुनते होंगे कि ये भाग्य रेखा पूरी होगी तो तभी होगा पैसा बनना नहीं होगा। इतनी सी भी भाग्य रेखा हो और डार्क हो, बट उसके साथ एक दो प्रकार के चिन्ह और मैं आपको बताना चाहूँगा। बुध पर्वत पर तीन चार खड़ी रेखाएं हो, एक अच्छी सूर्य रेखा हो, बस ये तीन साइन होंगे। ये प्रेडिक्शन लगाया जा सकता है कि व्यक्ति करोड़पति बन सकता है जीवन में, उसको एक ना एक बार करोड़पति बनने का योग तो मिलेगा दोस्तों। ये पहला साइन बताया मैंने। अब एक होती है प्रोग्रेस लाइन। अब प्रोग्रेस लाइन किस प्रकार में लोग बोलते हैं, इसे बोलते हैं, सब लोग बोलते हैं कि गवर्नमेंट जॉब, सरकारी नौकरी। ये प्रोग्रेस लाइन प्रोग्रेस कराती रहती है जीवन भर, मतलब कभी रोकती नहीं है आपको, प्रोग्रेस देती रहेगी जीवन में, सक्सेस देती रहेगी, अपॉर्चुनिटीज़ को आप अपनी लाइफ में अच्छे से एक्सेप्ट कर सकेंगे और उसे अचीव करने में आपको ज़्यादा देर नहीं लगेगी, चीज़ों को अचीव करने में लाइफ में। प्रोग्रेस लाइन आप धन के हिसाब से भी देख सकते हैं, सरकारी नौकरी के, मतलब ये एक पर्टिकुलर एज में निकलती है। मान के चलिए इस एज में निकली तो ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन लगाया अपन ने, ठीक है, इस एज में निकली तो इस एज में लग रहा है कि व्यक्ति को अच्छा धन प्राप्त हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, सरकारी नौकरी मिल सकती है या उस पद तक पहुंच सकता है व्यक्ति। आप इसे किस तरह से भी देख सकते हैं। बट प्रोग्रेस लाइन के साथ अगर आपने या गुरु पर्वत पर स्टार पाया तो ये दूसरा साइन होता है कि व्यक्ति करोड़पति एक ना एक बार बन सकता है जीवन में।
ये चिन्ह मैंने पाए हैं प्रैक्टिकली, जैसे मैंने आपको बताया लोगों के हाथ मैंने सही में देखे हैं। तीसरा साइन है, जैसा मैंने आपको बताया था दोस्तों कि चंद्र पर्वत से भाग्य रेखा चलते हुए शनि तक जाए या हृदय रेखा तक भी छू जाए, और मंगल पर्वत से जाती हुई कोई सूर्य रेखा ऐसे चले आए और उसके साथ साथ क्रॉस भी हो यहाँ पर, ये तीसरे प्रकार का चिन्ह होता है करोड़पति बनने का दोस्तों। ऐसा व्यक्ति जीवन में बहुत करोड़पति बनता है और बहुत अपॉर्चुनिटीज़ को अचीव करता है लाइफ में, बहुत प्रोग्रेस करता है, बहुत विदेश से भी धन लाभ हो सकता है व्यक्ति को। बट ओवरऑल एंड चेक करें, मैंने जैसा आपको बताया दोस्तों। चौथा साइन है ये, इसके बारे में तो मैं आपसे हर समय बात करता हूँ, इसे कहते हैं मनी ट्रायंगल। ये जिस भी व्यक्ति के हाथ में है पक्का सक्सेस मिलेगी, पैसों की कभी जीवन में कमी नहीं आने वाली, बट उसके साथ एक अच्छी भाग्य रेखा भी देखनी पड़ेगी। भाग्य रेखा कैसी है आपके हाथ में, अगर भाग्य रेखा अच्छी है तो ये आपको बहुत अच्छा धन देगी, करोड़पति बना सकती है। लास्ट साइन है केतु पर्वत पर बनने वाला ये फिश का साइन। इसके बारे में मैंने बताया जैसे आपको कि ये बहुत अच्छा साइन होता है दोस्तों। अगर ये केतु पर्वत पर ऐसा साइन बन जाए, एक ना एक बार केतु आपको जीवन में करोड़पति बनाएगा। अगर वो आपके प्लेनेट्स जो हैं, अगर कुंडली में भी अच्छी जगह है और केतु पर्वत हाथ में भी अच्छा उभरा हुआ है, डेवलप्ड है, अच्छा है, स्थिति अच्छी है उस पर्वत की, तो आपको पक्का ये देगा फल। और मछली का चिन्ह यहाँ पर बहुत अपॉर्चुनिटीज़ और प्रोग्रेस कराता है व्यक्ति को, विदेश तक भी पहुँचाता है। तो यही जो पांच चिन्ह पांच चिन्ह थे दोस्तों, मैंने आपको बताने की कोशिश करी है। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, चैनल पर नए हैं तो अभी चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। जब तक के लिए धन्यवाद।